नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी ने लिपिक, निजी सहायक, कंप्यूटर ऑपरेटर के नौ सौ इक्यानवे पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में निम्नवर्गीय लिपिक, लिपिक, आशु लिपिक सह निजी सहायक, कार्यालय सहायक सह लेखापाल, लेखा लिपिक एवं लेखापाल सह कंप्यूटर ऑपरेटर आदि पदों पर नियुक्ति होगी। विभागों से अधियाचना मिलने के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने Jharkhand इंटरमीडिएट स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2020 की सूचना शुक्रवार को जारी कर दी है। बता दें, इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 20 मई से 19 जून तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। इस परीक्षा के माध्यम से नौ सौ इक्यानवे पदों पर नियुक्ति होगी। इनमें नौ सौ छियासी पद नियमित तथा पाँच पद बैकलॉग के हैं। आयोग के अनुसार इस परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने वाले अभ्यर्थी 22 जून मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान करेंगे। मौसम विभाग के अनुसार लू को लेकर येलो अलर्ट जारी करते हुए लोगों को सतर्क रहने की अपील की है। वहीं तीन मई तक राज्य के कई जिलों में आंशिक बादल भी छाए रहेंगे। बता दें, मौसम केंद्र रांची ने लोगों को गर्मी से आंशिक राहत मिलने के संकेत दिए हैं। 30 अप्रैल को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग, देवघर, धनबाद, गिरिडीह, dumka, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज में कहीं-कहीं बारिश की संभावना है। वहीं कई इलाकों में आंशिक बादल भी छाए रहेंगे। इसके अलावा एक से दो और तीन मई को राज्य के पूर्वी और निकटवर्ती मध्य भाग में कहीं-कहीं बारिश की भी संभावना है। राशन की खुलेआम कालेबाजारी करने वाले डीलर के खिलाफ कार्रवाई का निर्देश। रांची जिले के रातू के एक राशन डीलर का राशन ब्लैक करते हुए वीडियो वायरल हो रहा है। बता दें, इस पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन डीलर के खिलाफ कार्रवाई का निर्देश दिया है। वह डीलर वीडियो में कह रहा है कि हेमंत सोरेन को भी बुला लीजिए, हम उसके सामने भी ब्लैक करेंगे। यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ट्विटर पर सीएम को इसकी जानकारी मिली। सीएम ने रांची डीसी को उस राशन डीलर के खिलाफ कड़ी कार्रवाई का निर्देश दिया है। श्री राम मंदिर अयोध्या में भगवान की प्राण प्रतिष्ठा दिसंबर 2023 में। विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय महामंत्री मिलिंद पांडे ने कहा है कि अयोध्या में बन रहे श्री राम मंदिर में दिसंबर 2023 में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी। इसके बाद सभी श्रद्धालुओं के लिए दर्शन पूजन का काम शुरू हो जाएगा। प्रथम तल पर भगवान श्री राम के चारों भाइयों के बाल रूप की पूजा की जाएगी। वहीं भगवान के बाल रूप के विग्रह की ऊंचाई भी चार से पाँच फीट की होगी।
Jharkhand के 14 फोर्टिफाइड पुलिस थाने तैयार। कोरोना महामारी ने राज्य में फोर्टिफाइड पुलिस स्टेशनों के निर्माण को धीमा कर दिया था। स्थिति सामान्य होते ही निर्माण कार्य तेज हुआ है। इसका नतीजा यह हुआ है कि फोर्टिफाइड पुलिस स्टेशनों का निर्माण करवा रहा Jharkhand police housing corporation limited बहुत जल्द Jharkhand पुलिस को चौदह नए नवनिर्मित फोर्टिफाइड पुलिस स्टेशन सौंपने वाला है। यहाँ नब्बे प्रतिशत से अधिक कार्य पूरे हो चुके हैं। पूर्व में बत्तीस ऐसे पुलिस स्टेशन पूरी तरह से तैयार करने के बाद Jharkhand पुलिस को सौंपा जा चुका है, जिसके केंद्रांश के रूप में राज्य सरकार ने केंद्र से पैंतीस करोड़ चौवालीस लाख सात हज़ार पाँच सौ छब्बीस रुपए की मांग की है। साल का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को। इस साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने वाला है। बता दें 30 अप्रैल को वर्ष 2022 का लगने जा रहे सूर्य ग्रहण को लेकर लोगों में खासी उत्सुकता देखी जा रही है। हालाँकि यह सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखेगा। बावजूद इस खगोलीय घटना को लेकर ज्योतिषविदों की अपनी मान्यताएँ हैं। आमतौर पर किसी भी तरह से सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण को धार्मिक मान्यताओं के हिसाब से अशुभ माना जाता है। बता दें 30 अप्रैल दिन शनिवार को लगने वाला साल का पहला सूर्य ग्रहण चार घंटे तक रहेगा। सूर्य ग्रहण 2022 रात बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर सुबह चार बजकर सात मिनट तक जारी रहेगा। अब की बार आंशिक सूर्य ग्रहण लग रहा है। Jharkhand के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति प्रक्रिया स्थगित। Jharkhand के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति प्रक्रिया स्थगित कर दी गई है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति के लिए शुरू की गई ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया को अपरिहार्य कारण बताते हुए स्थगित कर दिया है। बता दें, कुल सात सौ सत्ताईस पदों के लिए उन्नीस अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन भरे जा रहे थे। इनमें नियमित एवं बैकलॉग दोनों श्रेणी के पद शामिल हैं। Jharkhand के 14 जिलों में पंचायत चुनाव रद्द नहीं होने पर रेल सेवा ठप करने की चेतावनी। Jharkhand के 14 जिलों में अगर पंचायत चुनाव की प्रक्रिया नहीं रोकी गई और चुनाव रद्द नहीं किए गए तो इन जिलों में रेल सेवाएँ पूरी तरह से ठप कर दी जाएगी। बता दें, यह चेतावनी टाना भक्तों ने दी है। उन्होंने पिछले चार दिनों से लातेहार कलेक्ट्रेट को हाईजेक कर रखा है। कामकाज पूरी तरह से ठप है। कार्यालय में ताला जड़ दिया गया है। अधिकारियों और कर्मियों को खदेड़ दिया गया है। इतना ही नहीं, धारा 144 लागू होने के बावजूद लगातार धरना प्रदर्शन जारी है। अधिकारियों को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बता दें, चौदह जिलों में पंचायत चुनाव रद्द होना चाहिए। इन चौदह जिलों में रांची, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, लातेहार, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, साहिबगंज, dumka, पाकुड़, जामताड़ा, पलामू, गढ़वा जिला शामिल हैं।
Jharkhand पंचायत चुनाव में महिला कर्मचारियों की लगेगी ड्यूटी। Jharkhand पंचायत चुनाव में विशेष परिस्थितियों में महिला कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई जा सकेगी। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्तों द्वारा मैनुअल तरीके से महिला कर्मियों को निर्वाचन कार्य में ड्यूटी लगाने को लेकर अनुमति मांगे जाने के बाद राज्य निर्वाचन आयोग ने इसकी सशर्त अनुमति प्रदान कर दी है। आयोग के सचिव राधेश्याम प्रसाद ने इसे लेकर आदेश जारी कर दिया है। इसके तहत पुरुष कर्मियों की कमी होने पर ही किसी मतदान केंद्र पर महिलाओं की ड्यूटी लगाई जा सकेगी। Jharkhand से 1501 यात्री जा सकेंगे हज यात्रा पर। हज कमेटी ऑफ इंडिया ने सभी राज्यों को 2011 की मुस्लिम जनसंख्या के अनुसार कोटा बांट दिया है। इसमें Jharkhand को 1501 का कोटा मिला है। Jharkhand राज्य हज कमेटी में 2022 के लिए हज आवेदनों की लॉटरी 30 अप्रैल को दोपहर 12 बजे ऑनलाइन हज हाउस कडरू में निकलेगी। बता दें, Jharkhand हज कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर इरफान अंसारी ने बताया कि कार्यालय में पैंसठ वर्ष से कम उम्र वाले के 1615 आजमीन ए हज के लिए आवेदन आए। होमगार्ड मेधा सूची में 15 मई तक ली जाएगी आपत्ति। होमगार्ड मेधा सूची पर आपत्तियां 15 मई तक दर्ज कराई जा सकती है। होमगार्ड की नियुक्ति के लिए प्रकाशित विज्ञापन के अनुसार गृह रक्षकों का नव नामांकन के लिए मेधा सूची ग्रामीण महिला पुरुष और शहरी तकनीकी गैर तकनीकी महिला पुरुष की जारी की गई है। आपत्तियां विधि व्यवस्था शाखा के ड्रॉप बॉक्स में डाली जा सकती है। बता दें, ADM law and order Ranchi की ओर से इसकी सूचना जारी कर दी गई है। मालूम हो कि रांची जिले के ग्रामीण क्षेत्र में तीन सौ बासठ व शहरी क्षेत्र में 409 होमगार्ड के चयन की सूची प्रकाशित की गई है। शराब में पूंजी फंसाने को तैयार नहीं व्यापारी। Jharkhand में नई उत्पाद नीति के तहत आगामी दो मई से शराब की बिक्री होनी है। इसके लिए जो तैयारियां होनी थी वह अब तक नहीं हो सकी है। नई उत्पाद नीति में कारोबारी अपनी पूंजी फंसाने के लिए तैयार नहीं हो रहे। इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि थोक बिक्री के लिए पाँच प्रमंडल में छः थोक विक्रेता रहेंगे, लेकिन केवल तीन ही निविदा पड़ा, जिसमें एक को मानक पूरा नहीं करने पर अस्वीकृत भी कर दिया गया है। सत्रह मई से चार जून तक स्कूलों में गर्मी की छुट्टियाँ। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में सत्रह मई से चार जून तक गर्मी की छुट्टियाँ रहेगी। बता दें, प्राथमिक विद्यालय में पहले टर्म की परीक्षा दो से पंद्रह मई के बीच आयोजित होगी। यह परीक्षा इस बार ओएमआर सीट पर ली जाएगी, जिसमें छात्रों से ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएँगे, जिसके उत्तर दिए गए विकल्पों में से चुनना होगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की बैठक में लिए गए फैसले में कहा गया है कि शिक्षकों को दो सप्ताह ही ग्रीष्मावकाश मिलेगा।
कोरोना की चौथी लहर, सरकार कर रही कड़ाई की तैयारी। कोरोना की चौथी लहर आने के प्रबल संकेत के बीच देश भर में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले बेहद तेजी से बढ़ रहे हैं। एक दिन पहले ही Jharkhand के पड़ोसी राज्य बिहार में ओमिक्रोन के एक नए वेरिएंट बी ए बारह की पहचान हुई है, जबकि गुजरात और मुंबई में एक सी वेरिएंट से संक्रमित कोविड मरीज मिल चुके हैं। लगातार म्यूटेट होकर नए रंग ढंग और लक्षण वाले कोरोना के कई वेरिएंट मिलने के बाद राज्य में कोरोना का खौफ और बढ़ गया है। अच्छी भली महिलाओं को पागलखाने में भर्ती करा रही Jharkhand पुलिस। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा के Jharkhand दौरे के चार महीने बाद भी उनकी एक भी अनुशंसा पर Jharkhand पुलिस प्रशासन एक कदम आगे नहीं बढ़ सका है। आयोग अध्यक्ष का Jharkhand में अवलोकन व उनकी अनुशंसा अब भी फाइलों में ही घूम रही है। उन्होंने 15 दिसंबर 2021 को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन व मुख्य सचिव सुखदेव सिंह को संबोधित करते हुए Jharkhand पुलिस मुख्यालय की सहयोगात्मक रवैया, राज्य मनः चिकित्सा संस्थान की व्यवस्था, वहां ठीक महिलाओं को भी गलत तरीके से भर्ती कराए जाने का मामला उठाया था। मंत्री हफीजुल हसन का विवादित बयान। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार में मंत्री हफीजुल हसन का विवादित बयान सामने आया है। बता दें, हिंदू मुस्लिम सौहार्द बिगाड़ने और कट्टरता को बढ़ावा देने वाले इस बयान में मंत्री ने कहा है कि अगर हमारा 20 प्रतिशत घर बंद होगा तो आपका 80 प्रतिशत होगा। माना जा रहा है कि उन्होंने यह बयान दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में अतिक्रमण पर हुई कार्रवाई को लेकर दिया है। हफीजुल हसन को वायरल वीडियो में यह कहते सुना जा रहा है कि यदि हमारा 20 प्रतिशत घर बंद होगा तो आपका भी 80 प्रतिशत घर बंद होगा। गुमला में क्षमता से अधिक बैलेट बॉक्स। गुमला जिले में पंचायत चुनाव बैलेट बॉक्स में होगी। चुनाव में जितना मतपेटी चाहिए उसे डेढ़ गुना मतपेटी गुमला के पास है। बता दें, चारों चरण में चुनाव के लिए अड़तीस सौ चौरानवे मतपेटी की जरूरत है, लेकिन गुमला जिला में छप्पन सौ तेरह मतपेटी है। हालाँकि मतपेटियों की संख्या सड़सठ सौ अंठानवे है, इनमें ग्यारह सौ पचासी मतपेटी खराब है। इस तरह से ही जिले में स्थिति के अनुसार छप्पन सौ तेरह मतपेटी हैं। बिजली की दयनीय स्थिति पर पाकुड़ में बीजेपी का पदयात्रा। Jharkhand में बिजली की लचर व्यवस्था को लेकर भाजपा का विरोध प्रदर्शन जारी है। पाकुड़ स्थित अटल चौक से गांधी चौक तक बिजली पानी की समस्या को लेकर पदयात्रा निकाली गई। इस पदयात्रा में पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी भी शिरकत किए। इस मौके पर उन्होंने हेमंत सरकार पर जमकर निशाना साधा। साथ ही कहा कि इस सरकार ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। बता दें, श्री मरांडी ने कहा कि आज राज्य में बिजली की कमी है तो यह सरकार की कुव्यवस्था के कारण है। सरकार बिजली की ठीक से व्यवस्था करती तो Jharkhand की जनता को यह दिन देखना नहीं पड़ता।
कोडरमा में छात्रा ने रुकवाया अपना बाल विवाह। Jharkhand में तमाम जागरूकता अभियान और प्रशासन की सख्ती के बावजूद कई ऐसे माता पिता हैं जो अपने नाबालिग बच्चों की शादी कराने से परहेज नहीं करते। बता दें, कोडरमा में सत्रह वर्षीय गुड़िया कुमारी ने साहस और समझदारी का परिचय देते हुए नाबालिग उम्र में दुल्हन बनकर ससुराल भेजने के अपने माता पिता के मंसूबे को नाकाम कर दिया है। घटना डोमचांच थाना के काराखुट्टा गाँव का है। गुड़िया की शादी तय हो गई थी, लेकिन उसने अपने सहेलियों के साथ मिलकर अपनी शादी रुकवा दी है। dumka में बारिश से राहत। Jharkhand की उप राजधानी dumka में लोगों ने भीषण गर्मी से राहत की सांस ली है। शुक्रवार दोपहर अचानक मौसम का मिजाज बदला और झमाझम बारिश हुई। बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हुई है। भीषण गर्मी और बिजली की समस्या से परेशान लोगों के चेहरे पर बारिश से मुस्कान लौटा आई है। बता दें, dumka में भीषण गर्मी से जूझ रहे लोगों के लिए शुक्रवार राहत की सौगात रही। नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा 30 अप्रैल को। जवाहर नवोदय विद्यालय चयन परीक्षा 2022 वर्ग छः में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 30 अप्रैल को खूंटी जिला मुख्यालय के विभिन्न परीक्षा केंद्रों में पूर्वाह्न साढ़े ग्यारह बजे से अपराह्न डेढ़ बजे तक होगी। यह जानकारी जिला शिक्षा पदाधिकारी डॉक्टर महेंद्र पांडे और प्राचार्य Jawahar Navodaya Vidyalaya model school campus Birhu Karra road ने दी है। बोकारो से हथियार के साथ जोनल कमांडर गिरफ्तार। Jharkhand के बोकारो जिले के बेरमो कोयलांचल इलाके में लेवी वसूलने को लेकर दहशत फैलाने के उद्देश्य से फायरिंग और पोस्टरबाजी करने वाले गिरोह के जोनल कमांडर और उसके एक साथी को बोकारो पुलिस ने हथियार सहित अन्य सामानों के साथ गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, यह गिरोह बोकारो, धनबाद और गिरिडीह में लेवी वसूलने का काम करता था। प्रीपेड स्मार्ट मीटर से बिजली बिल का झंझट होगा खत्म। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड वर्ल्ड बैंक की मदद से जून के पहले हफ्ते से स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की योजना शुरू कर सकता है। योजना के पहले चरण में रांची के मेन रोड व अपर बाजार इलाके में करीब तीस हजार कमर्शियल उपभोक्ताओं के यहाँ स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की तैयारी है। बता दें, यह व्यवस्था लागू होने के बाद विभाग को घर घर जाकर मैनुअल बिजली बिल तैयार करने के झंझट से मुक्ति मिल जाएगी। इस नई व्यवस्था का इंतजाम उपभोक्ताओं को भी है, उन्हें समय पर बिजली का बिल मिल पाएगा। साथ ही वे सरकार की ओर से मिलने वाली सब्सिडी का भी लाभ ले सकेंगे। माइनिंग लीज मामले में नहीं हो सकती किसी की बर्खास्तगी। खदान लीज मामले में सीएम हेमंत सोरेन पर लगाए गए आरोप का मामला फिलहाल भारत निर्वाचन आयोग के पास है। आयोग के फैसले पर सबकी निगाहें हैं। बता दें, सरकार भी अपने स्तर पर कानून के जानकारों से राय मशविरत कर रही है।
इधर एक निजी टीवी चैनल को दिए गए इंटरव्यू में सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस अशोक कुमार गांगुली ने कहा है कि खनन लीज मामले में हर पहलू को देखने की जरूरत है। रिटायर्ड जस्टिस ने कहा कि ऐसे मामलों में सरकार या कोई भी बर्खास्त नहीं हो सकता। इसके लिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के तीन जजमेंट का हवाला भी दिया है। साइंस फिल्म फेस्टिवल लोहरदगा में शुरू। लोहरदगा में पहली Jharkhand साइंस फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत हुई है। आज़ादी के अमृत महोत्सव और साइंस फॉर सोसाइटी लोहरदगा के रजत वर्ष के अवसर पर समाज के निचले पायदान पर रहने वाले तक विज्ञान पहुँचाने एवं लोगों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण के विकास करने के उद्देश्य से इस साइंस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन हो रहा है। इस मौके पर डीसी डॉक्टर वाघमारे प्रसाद कृष्ण ने कहा है कि ऐसी फिल्में बच्चों में वैज्ञानिक सोच के साथ शैक्षणिक विकास में भी सहायक होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.